करनाल इंद्री यमुनानगर स्टेट हाईवे पर एक दर्दनाक हाथसा हो गया जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई और दो गंभी रूप से घायल हो गया इस मामले में पुलिस जाच अदिकारी राकेश कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि ये हाथसा रात के डेड़ बजे के करीब हुआ जिसमें एक कोल्डरिंग से भरा ट्रक और दूसरा प्लाइवुड से भरा हुआ ट्रक आपस में टकरा गये और दोनों ट्रक शती ग्र उस दोरान ये ट्रक यमुना नगर की और जा रहा था जानकारी के लिए आपको बता दे कि इंद्री यमुना नगर स्टेट हाईवे पर निर्मान कारे पिछले कई वर्षों से जारी है और आए दिन यहां पर कोई न कोई हाथ से होते रहते हैं जिसमें लोग अपनी जान से हाथ धो रहे हैं परन्तु स्टेट हाईवे का निर्मान कारे अभी तक पूरा नहीं हुआ है अब देखने वाली बात यह है कि इसका निर्मान कब तक और कितने आद्मियों की जाने लेकर पूरा होगा दोस्री गाड़ी कहां से जारी दी दूसरी गाड़ी जारी ती निपता कहां जारी थी पानी कुसान लुघ कि जूड़ी प्राइलनक तक चुंड़ी को जांड़ी भूलाई जाएगी तूड़ी दोनों कडे टूड़ी थेखले हैं तो जल्दी जाम खुलूआ देखल हुआ है जी जी कब तक इस ती यहां को फुला रही जाएगे तो हुआ क्रेन बुलाई जाए ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क् इंटिनेंस फ्री और कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुप करें